Students, digital maths आप लोग के लिए लेके आया crop production and management, that is class 8 का चैप्टर 1। इसका पार्ट 1 ऑलरेडी हम देख चुके हैं, ये है part 2 on digital maths. Clear? So आप लोग ने पार्ट 1 अगर नहीं देखा है तो गो थ्रू इट, क्योंकि जो इसका बेसिक इंट्रो पार्ट है वो मैंने आपको पार्ट 1 के अंदर समझाया हुआ है हर एक चीज डिटेल में। अब इस पार्ट से हम लोग एग्रीकल्चर प्रैक्टिस, जो डिफरेंट डिफरेंट एग्रीकल्चर प्रैक्टिस मतलब स्टेप्स जो फॉलो करने होते हैं, मतलब आपको एग्रीकल्चर मीन्स खेती बाड़ी जो अगर करनी है तो कौन कौन से स्टेप्स फॉलो करने हैं, उन पार्ट्स के बारे में, उन स्टेप्स के बारे में इस पार्ट से डिटेल्स हम लोग देखने जा रहे हैं। Clear? So this is part 2। इसके अंदर हम लोग देखेंगे कि किस तरह से डिफरेंट डिफरेंट एग्रीकल्चर प्रैक्टिस होती है, that is एग्रीकल्चर प्रैक्टिस के दो स्टेप्स हम लोग इस पार्ट के अंदर फॉलो करेंगे। कितने स्टेप्स? दो स्टेप्स। दैट इज फर्स्ट है प्रिपरेशन ऑफ सॉइल, मतलब कैसे सॉइल को प्रिपेयर किया जाता है, एंड सेकेंड is sowing. दोनों पार्ट्स को आप अच्छे से समझना कि प्रिपरेशन ऑफ सॉइल मतलब कैसे हम लोग सॉइल को पहले प्रिपेयर करते हैं, वहां पे बीज बोने से पहले, Sowing का मतलब होता है बीज बोना, सो, उससे पहले सॉइल को प्रिपेयर करना पड़ता है ताकि सॉइल जो भी है प्रॉपर वे में हो जाए, क्लियर, ताकि वो उपजाऊ बने, ठीक है। तो सबसे फर्स्ट जाते हैं one by one preparation of soil की तरफ, किस तरह से हम लोग प्रिपेयर करते हैं सॉइल को एंड ऑल। तो step 1, preparation of soil, it is the most important. देखो, अगर आप पहले सॉइल को प्रिपेयर नहीं करते हो तो आपके जो बीज बोना है या जो फार्मिंग है या जो एग्रीकल्चर जो आप करने वाले हो वो सक्सेसफुल नहीं होगी और फिर बाद में आपको लॉस हो सकता है। हम लोग भाई स्टूडेंट्स हैं, हम लोग सीख नहीं रहे हैं किस तरह से एग्रीकल्चर करना है, बट हमें पता होना चाहिए, इसीलिए मैं यही बोल रहा हूँ कि आपको लॉस हो सकता है। Clear? So preparation of soil is the first step before growing the crop, that is most important step. देखो, अगर आप सॉइल को प्रिपेयर नहीं करते हो तो उसमें अच्छे से बीज नहीं बो पाओगे, मीन Sowing नहीं कर पाओगे। If sowing is not properly done तो आप वहां पे क्या सोचते हो कि वहां पे कहाँ अच्छे से प्रॉपर वे में क्रॉप्स ग्रो होंगे? It would be not possible. So first step, that is preparation of soil, is the most important and it should be properly done. अब प्रिपरेशन ऑफ सॉइल में होता क्या है, मेन चीज। So preparation of soil includes two process. Preparation of soil includes two process. First is turning and loosening of soil, यानी ploughing, and second is leveling. देखो, turning of loosening of soil, इसका मतलब क्या होता है पहले वो भी हम लोग देखेंगे आगे।
और फिर लेवलिंग। देखो turning of loosening of soil जो होता है उसके अंदर मतलब देखो आ, कुछ टाइम के लिए जमीन पड़ी रहती है तो उसके अंदर जो न्यूट्रिएंट्स वगैरह, जो मिनरल्स वगैरह होते हैं वो थोड़े से डीप इनसाइड दी सॉइल होते हैं, थोड़े से अंदर होते हैं, तो उसको थोड़ा सा मतलब सारे के सारे सॉइल को वहां पे उसको टर्न करके ऊपर लाना पड़ता है और लूज करना पड़ता है। अब फिर सोचेंगे लूजनिंग टर्निंग जरूरी क्यों है, क्या है, तो हम हर एक डिटेल पढ़ेंगे, बट आप समझ लो प्रिपरेशन ऑफ सॉइल जो है दो प्रोसेस में इंक्लूड होता है, टर्निंग एंड लूजनिंग और लेवलिंग। ठीक है, तो हम लोग बढ़ते हैं आगे कि टर्निंग और लूजनिंग किस तरह से होता है, किस तरह से हम आगे प्रोसेस में जाएंगे। So first is turning and loosening, that is ploughing. अब टर्निंग और लूजनिंग क्या होता है? Definition, the process of turning and loosening is of soil is known as tilling और प्लाविंग। यानी टर्निंग और लूजनिंग मतलब किसी चीज को नरम करना, लूज करना और उसको टर्न करना, अपसाइड डाउन बोलते हैं ना, ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर, ऐसे मिक्स करना, that is known as the process of turning and loosening of soil is known as tilling and tilling और ploughing. Clear? Then turning and loosening of brings the soil, turning of loosening of soil brings the soil at top layer on the earth crust. जो नीचे डीप इनसाइड होती है उसको ऊपर लेके आते हैं और लूज बना देते हैं। तो अब पूछोगे आप लोग टर्निंग एंड लूजनिंग जरूरी क्या है, उनको ऊपर लेके आ गए चलो, लेकिन क्यों जरूरी क्या है, so, उसके बारे में भी मैं आपको बताना चाहूंगा कि टर्निंग और लूजनिंग इसीलिए जरूरी है because first, why turning and loosening necessary? तो first, this allows root to penetrate deep into the soil and this loose soil are allows root to breathe. देखो अगर आप टर्निंग लूजनिंग नहीं करते हो तो एकदम जमीन कैसी होती है, कड़क जमीन होती है, तो उसके अंदर आप बीज बो नहीं पाओगे पहले तो प्रॉपरली। अगर बीज बो भी दिया तो वो जब ग्रोथ होता है तो उसके रूट्स, उसके जो रूट्स होंगे ना वो deep inside the earth crust नहीं जा पाएगा, क्योंकि वो एकदम टाइट है तो रूट को रास्ता नहीं मिलेगा, पाथ नहीं मिलेगा। So it will not reach at the deep inside, ताकि वो वहां पे, और अब एक तो पहले से नीचे नहीं पहुंच पा रही, पानी नहीं मिल पा रहा, सॉइल वाटर मॉइस्चर नहीं ले पा रहा, even the roots will not get the air to breathe. अब देखो आप बोलोगे ब्रीथ, तो भाई प्लांट्स को भी कार्बन डाइऑक्साइड तो एटलीस्ट चाहिए ही चाहिए। सो वो भी अगर लूजनिंग और टर्निंग नहीं करेंगे, बहुत कड़क जमीन है या प्रॉपरली लेवल्ड नहीं है, प्रॉपरली लूज नहीं है, तो उसके अंदर आपको रूट्स ब्रीथ नहीं कर पाएंगे, पेनिट्रेट डीप, डीप इनसाइड नहीं जा पाएंगे। तो फर्स्ट पॉइंट तो ये आपको याद रखना है कि roots do not penetrate in deep inside and root will not be able to breathe. Clear?
Second, loose soil helps the growth of microbes and earthworms. They are friend of farmers because they add humus to the soil. अब लूज सॉइल क्या होता है, वो माइक्रोब्स और अर्थवॉर्म को ग्रो करने में हेल्प करता है। और आप बोलोगे माइक्रो ऑर्गेनिज्म ग्रो करने में हेल्प कर रहा है और ये आप अच्छा बोल रहे हो, नहीं, क्योंकि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स फार्मर के हेल्पर होते हैं। अर्थवॉर्म वो क्या करते हैं, जमीन में खोद खोद के खोद खोद के ताकि पानी जो है डीप इनसाइड तक जा सके, वहां पे वो ह्यूमस ऐड करते हैं। माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या करते हैं, जो डेड प्लांट्स और एनिमल्स होते हैं उनकी बॉडी को डिकम्पोज कर देते हैं। ह्यूमस का मतलब होता है उसकी बॉडी को डिकम्पोज करके वो सॉइल में ऐड कर देते हैं। अब सॉइल में ऐड करने की वजह से प्लांट्स को जो है अच्छा सा फर्टिलाइजर्स मिलता, मतलब मैन्योर में बोल सकता हूँ, ऑर्गेनिज्म के अंदर जो न्यूट्रिएंट थे डेड ऑर्गेनिजम्स या प्लांट्स के अंदर, वो न्यूट्रिएंट्स वापस सॉइल में मिक्स हो जाते हैं और वही न्यूट्रिएंट्स जो हम लोग ने प्लांट्स ग्रो किए हैं वो न्यूट्रिएंट्स वो कंज्यूम करते हैं। सो हुए ना हमारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म और अर्थवॉर्म हमारे फ्रेंड, मींस फार्मर्स के फ्रेंड। सो अगर लूज और टर्न करेंगे तो वो उनको ग्रोथ करने में हेल्प करता है। सो that is important. तो ये सेकंड पॉइंट आप लिख सकते हो। Then third point, this brings the nutrient rich soil, decompose dead plants and animals present deep inside on the top layer. इसकी वजह से जो न्यूट्रिएंट रिच सॉइल जो deep inside the earth crust है, अर्थ के जमीन के बहुत अंदर, बहुत ज्यादा नहीं बोलूंगा, थोड़ा सा अंदर है, जो प्लांट्स को हेल्प कर सकती है ग्रोथ होने में, सो उसको टॉप लेयर पे लेके आने में मदद करते हैं। सो तीन पॉइंट्स आपके सामने हो गए। एक, root to penetrate deep and root to breathe, ये दो पॉइंट्स में भी डिवाइड कर सकते हो as you wish. Growth of microbes and earth, microbes and earth add humus to the soil and rich nutrients is brought at the top layer. Rich nutrient soil जो होती है उसको टॉप लेयर पे लेके आते हैं। So this is why turning and loosening of soil are done और it is required, most important. Then ये देखो अर्थवर्म्स वगैरह है, इस तरह से छोटे-छोटे ये अर्थवर्म्स हैं जो प्लांट्स में या फार्मर्स को हेल्प करते हैं। फिर उसके बाद आता है कि how turning and loosening of soil done, कैसे किया कैसे जाता है। तो उसके लिए कुछ ना कुछ टूल्स चाहिए, इंप्लीमेंट चाहिए, ऑब्वियस सी बात है। सो, इस तरह के अलग-अलग टूल्स होते हैं। पहले एंशिएंट टाइम में अलग यूज होते थे, आजकल मॉडर्न टाइम में अलग यूज होते हैं। तो turning and loosening is done by the agriculture implements, यानी उसको बोलते हैं agriculture tools such as plough, hoe and cultivator.
प्लाउ, हू एंड कल्टीवेटर, ये तीन चीजें हैं जिससे लूजनिंग एंड टर्निंग किया जाता है। क्लियर? सो हर एक के बारे में डिटेल हम लोग देखेंगे कि प्लाउ क्या होता है, हूव क्या होता है और कल्टीवेटर क्या है। ठीक है, सो हर एक चीज को समझना, क्योंकि वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू, आप चाहे खेतीबाड़ी करें या ना करें, मुझे भी पता है आप खेतीबाड़ी करने नहीं जाने वाले, ऑब्वियस सी बात है, बट प्लाउ यूज कैसे होता है वो सब चीज समझना जरूरी है from the exam point of view. और हमें भी नॉलेज होनी चाहिए एटलीस्ट कि हाँ फार्मर्स को कितने सारी चीजों की जरूरत होती है। सो प्लाउ, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है, आपको पता है खेतीबाड़ी अगर नहीं होगी तो हम लोग को खाना नहीं मिलेगा। तो उसका हम ये भी नहीं बोल सकते, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स भी होते हैं जो चाहते हैं कि एग्रीकल्चर के अंदर अपना वो बनाए, लाइफस्टाइल बनाए, कैरियर बनाए। So that is also different thing. So एक बड़े लेवल पे बनाना चाहो तो पॉसिबल है, क्योंकि clear. So first of all plough. अब प्लाउ टोटली दिखता ऐसा है, ये समझ लो। अब इसका एक ये लंबा सा हैंडल होता है, ठीक है, जो है ना एक ये बोलूँगा बीम के साथ कनेक्ट होता है और काउ के नेक पे कनेक्ट होता है। और ये होता है प्लाउ शेयर, जो मतलब प्लाउ, ये प्लाउ शाफ्ट हो गया और ये प्लाउ शेयर मतलब जो सॉइल के अंदर डीप इनसाइड उसको खुरदने में, मीन्स उसको टॉप लूज करने में और टर्न करने में हेल्प करता है। सो कैसे, plough is made up of wood और iron, it is drawn by pair of bulls, मतलब पेयर ऑफ बुल्स या अदर एनिमल्स उसको खींचते हैं फील्ड के अंदर जब हमको यूज करना होता है तब। आपने देखा ही होगा बुलॉक कार्ट कैसे खींचते हैं, क्या करते हैं, वो सब चीजें। Then ये हो गया ploughshare. It contains strong triangular iron strip called ploughshare, मतलब ये स्ट्रॉन्ग ट्रायंगुलर आयरन शीट है, स्ट्रिप है जो जमीन के अंदर जाके उसको टर्न करती है, लूज करती है सॉइल को। सो वो प्लाउ शेयर। फिर उसके बाद है plough shaft. It contains long handle attached to the beam is called plough shaft. Long beam मतलब वो एक लकड़े के साथ या रॉड के साथ कनेक्ट होता है, जो रॉड काउ के या कोई अदर एनिमल्स के नेक पे लगाया जाता है। ऑक्स मोस्ट प्रोबेबली बुलॉक्स हम लोग करते हैं, लेकिन फिर भी कोई भी अदर एनिमल्स के नेक पे रख के उस फिर उसको प्लाउइंग किया जाता है। So this is plough shaft और ये प्लाउ शेयर। फिर आता है हू। हू that is ये इस तरह से कुछ दिखता है जिसके अंदर बेंट प्लेट होती है। ये भी एक तरह से लूजनिंग टर्निंग के लिए यूज होता है। तो दोनों में से आप ये देखो, ये भी बीम के साथ कनेक्टेड है जो एनिमल्स के थ्रू किया जाता है। फिर grip and handle. So hoe is made up of wood और iron. Okay, it is used for loosening and also for removing weeds. भाई लूज तो करता ही है सॉइल, रिमूविंग वीड्स। वीड्स क्या होते हैं? अनवांटेड प्लांट्स। अनवांटेड प्लांट्स जो प्लांट्स में मतलब पहले से ही अंदर ग्रो कर रहे हैं उनको निकालने में भी ये हू मदद करता है।
देन ये चीज इसको ध्यान रखना है हू के बारे में। उसके बाद आता है कल्टीवेटर। कल्टीवेटर मतलब जो अब मॉडर्न टेक्नोलॉजी है, ट्रैक्टर के साथ उसको बांध दिया जाता है। It is connected with the tractor. कुछ इस तरह से ये पूरा ट्रैक्टर होता है, ट्रैक्टर इतना बड़ा एक साथ लेके जाता है। तो जो बड़े लैंडलॉर्ड्स होते हैं, बड़े बड़े फार्मर्स होते हैं, वो ट्रैक्टर्स वगैरह जो एफर्ट कर सकते हैं, जो पैसा खर्चा कर सकते हैं, उनके पास ऐसी बड़ी बड़ी कल्टीवेटर्स होते हैं जो एक साथ जल्दी जल्दी काम करना चाहते हैं। So nowadays ploughing is done by a tractor driven cultivator. Tractor driven हो गया। सो इट सेव्स लेबर, एक तो लेबर बचाता है, पैसा नहीं देना पड़ता, मजदूर बचाते हैं, और टाइम, दोनों ही चीज। तो जहाँ पे बड़ी बड़ी जमीन है, बड़े बड़े लोग हैं, वो लोग ये इस चीज का यूज ज्यादा करते हैं ताकि उनका पैसा भी बचे और टाइम भी बच जाए। Clear? So this are the three things which is used in turning and, uh, loosening of this soil, यानी प्लाउइंग। मैं बोलूंगा प्लाउइंग करने के लिए, टिलिंग करने के लिए ये यूज होता है। उसके बाद सेकंड जो प्रोसेस है इस चीज के अंदर, that is levelling. Levelling of soil. देखो आपने टर्निंग कर दिया, लूजनिंग कर दिया, तो अब क्या होता है, टर्निंग और लूजनिंग की वजह से बहुत बड़े-बड़े मिट्टी के ढेर बन जाते हैं, सब इधर-उधर रेंडमली स्प्रेड हो जाता है। तो उसको प्रॉपर लेवल करना जरूरी है। सॉइल्स को प्रॉपर लेवलिंग करेंगे तो ही पॉसिबल है कि उसके अंदर इजीली आप लोग Sowing कर सकते हो। So proper levelling is necessary. So वो कैसे होता है, देखो जब आप, अ, टिलिंग करते हो तो इस तरह से क्लम्प्स ऑफ सॉइल, ये देखो बड़े-बड़े पत्थर की तरह जो है सॉइल्स इस तरह से हो जाती है, उसको लेवल करना जरूरी है, बहुत जरूरी है। सो लेवलिंग के लिए फिर हम लोग उसको लेवलर यूज करते हैं। So due to ploughing the fields may have large clumps of soil called crumbs which are to be broken into small pieces. बड़े-बड़े पत्थर के ढेर हो जाते हैं तो उनको छोटे-छोटे पीसेस में कन्वर्ट करना पड़ता है ताकि वो अच्छे से कहीं पे भी अगर हमारे बीज जाते हैं, सो होते हैं, हम लोग उगाते हैं या ग्रो करते हैं, तो वो प्रॉपरली वहां पे स्प्रेड हो। उसके लिए लेवलिंग करना जरूरी है, स्मॉल पीसेस को ब्रेक करना जर-, मतलब सॉरी बड़े-बड़े क्रम्स को ब्रेक करना जरूरी है स्मॉल पीसेस के अंदर। Levelling helps in sowing of seeds and irrigation. Sowing और इरिगेशन में बहुत ज्यादा हेल्प करते हैं, इजीली सो हो जाता है। और इरिगेशन का मतलब होता है पानी देना, टाइम टाइम पर उसको पानी देना, तो पानी के बिना भी पॉसिबल नहीं है। सो इट इज नेसेसरी कि इरिगेशन के समय हम लोग अच्छे से पानी दें वगैरह। सो फिर बाद में बोलते हैं वाई स्टेप टू, ये तो लेवलिंग था, लेवलिंग क्यों जरूरी है वो सब चीज बताई। अब step two that is sowing. अब हम आ गए हैं Sowing के ऊपर, बीज कैसे बोया जाता है जमीन के अंदर। सो, देखो पुराने टाइम पे अलग मेथड था, अभी मॉडर्न टाइम पे अलग मेथड है, तो अलग-अलग मेथड्स चेंज होते रहते हैं। जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ती है वैसे वैसे हमारे मेथड्स भी चेंज होते हैं। देखो टेक्नोलॉजी चेंज हुई, इसीलिए पहले एक पेड़ के नीचे पढ़ाई होती थी, फिर धीमे धीमे स्कूल कॉलेजेस बिल्डिंग्स बनने लगी।
अब क्या हो रहा है, अब ऑनलाइन पढ़ाई हो रही है, आप देखो आप खुद भी ऑनलाइन देख रहे हैं। सो ये टेक्नोलॉजी का चेंज है। तो इसी तरह से ट्रेडिशनल मेथड से, एंशिएंट टाइम से, पुराने जमाने के मेथड से नए मेथड्स पर चेंज होना। सो Sowing में भी हम लोग देखते हैं किस तरह से चेंजेस हुए हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल देखो, ये एक एंशिएंट मशीन है जिससे Sowing यानी बीज बोया जाता था। फार्मर्स लेके घूमते थे, यहाँ पे बीज डालते थे, फनल शेप में एक बड़ा सा इधर यहाँ पे एक डंडा लग जाता था, बीज जाता था और यहाँ पे धीमे धीमे Sowing जैसे जैसे फार्मर लेके जाते थे, फार्मर के डिपेंडिंग पे जहाँ बीज डालना होता था वो डल जाता था। क्लियर? अब Sowing क्या है? So sowing is the most important part of crop production. Before sowing farmers need to select good, clean and healthy seeds which gives high yield. ये तो जरूरी है, अच्छे सीड्स होना चाहिए, क्लीन होने चाहिए और हेल्दी। हेल्दी नहीं होंगे तो हमारा क्रॉप्स अच्छे से ग्रो नहीं होगा, क्रॉप अच्छे से ग्रो नहीं होगा तो हमको फ्रूट्स जो हम लोग जो चाहते हैं हमारे क्रॉप यानी हमारे ग्रेन्स, वीट या राइस वगैरह जो भी है वो प्रॉपरली ग्रो नहीं होंगे। सो वो प्रॉपरली ग्रो नहीं होंगे तो वो खाने लायक नहीं होंगे। सो उससे पहले हमको अलग करना जरूरी है। तो कैसे? सो फर्स्ट स्टेप आता है सिलेक्शन ऑफ सीड्स। तो सिलेक्शन ऑफ सीड्स कैसे होता है वो हमें देखना जरूरी है, उसके लिए एक एक्टिविटी है सीड सिलेक्शन में। सबसे पहले क्या करना होता है, एक खाली ग्लास लो, मतलब ग्लास नहीं बोलूंगा, ये तो जस्ट एक्टिविटी है, छोटे लेवल पे बता रहा हूँ। एक बड़ा सा बीकर जो पानी से भरा हुआ हो, फिर आप सीड्स सिलेक्ट करो, जो भी आपको सिलेक्ट करने हैं वो सीड्स लो, मुट्ठी भरकर सीड्स उस पानी के अंदर डाल दो, कुछ टाइम के लिए उसको छोड़ दो एज it is. क्या किया हमने, पहले एक बड़ा सा टम्बलर लिया जिसके अंदर पानी भरा हुआ हो, फिर हमने सीड्स लिए जिसके अंदर हम लोग को सिलेक्ट करना है, सीड सिलेक्ट किया, उसको डाला, उसको पानी में डाल दो, कुछ टाइम के लिए छोड़ दो। क्लियर? टाइम छोड़ा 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 तो फिर क्या होगा, फिर उसमें ऊपर सीड्स एक फ्लोट करने लगेंगे और कुछ सीड्स डाउन नीचे चले जाएंगे। जो ऊपर सीड्स फ्लोट करते हैं वो होते हैं खराब सीड, अनहेल्दी सीड्स। क्यों? क्योंकि वो होलो हो जाते हैं, उसमें कहीं कि दीमक मतलब वो लाइट हो जाते हैं एकदम, क्योंकि उसके अंदर कुछ नहीं है, खोखले हैं। क्लियर? सो वो लाइट हो जाते हैं, तो खराब सीड्स जो होते हैं वो ऊपर आ जाते हैं और जो अच्छे सीड्स हैं वो नीचे डीप इनसाइड वाटर चले जाते हैं। सो ये एक थोड़ा सा प्रोसेस है जो मैंने आपको छोटे लेवल पे बताया, तो फार्मर्स इसको बड़े लेवल पे करते हैं ताकि उनका काम जल्दी हो जाए। बाकी एक एक ग्लास या एक एक टम्बलर में लेके थोड़े थोड़े सीड्स लेके करेंगे तो it will take time. So उनका प्रोसेस अलग होता है, बट ये एक एक्टिविटी है, इसी तरह से सीड को सिलेक्ट किया जाता है, तो समझना। Damage seeds become hollow and are thus lighter, therefore they float on water. ठीक है, डैमेज सीड जो होते हैं एक तो खोखले हो जाते हैं, होलो, अंदर कुछ भी नहीं होता, और वो लाइट हो जाते हैं, इसीलिए वो पानी के ऊपर फ्लोट करते हैं, they float on water.
This is a good method for separating good healthy seeds from the damaged seeds one, damaged one, ठीक है, मतलब अच्छे जो सीड्स हैं उनको खराब सीड से अलग करने का बहुत सही मेथड है और इसी मेथड को फॉलो किया जाता है। अब हमको सीड सिलेक्ट हो गए, हमको पता चल गया कि भाई इन सीड्स को लेना है, तो इन सीड्स को लेके नॉर्मली फिर Sowing के लिए जाते हैं। अब Sowing में क्या होता है, points to keep in mind while sowing. Sowing करते समय हमें कुछ पॉइंट्स को दिमाग में रखने हैं। कैसे, क्या, देखो पॉइंट्स एक चीज बता दूं, जब Sowing करते हैं, सपोज मैंने जस्ट एग्जांपल एक प्लांट यहाँ पे, मतलब सपोज सीड्स यहाँ पे ग्रो कर दिया, एक उसी के जस्ट नजदीक, एक उसी के जस्ट नजदीक, उसी के जस्ट नजदीक अगर हम लोग कर देते हैं सीड्स सो एकदम पास पास में, तो एक तो सबको प्रॉपर पानी नहीं मिल पाएगा, water would be not available proper, clear, proper पानी नहीं मिलेगा। फिर दूसरा सनलाइट की कमी हो जाएगी, ठीक है, ये सब चीज की दिक्कत होगी, मिनरल्स नहीं मिल पाएंगे, सब कुछ नहीं मिल पाएंगे। इसलिए उनको प्रॉपर प्लेस पे थोड़ा सा सब में इक्वल अमाउंट ऑफ डिस्टेंस रखना जरूरी है और प्रॉपर डिस्टेंस होना चाहिए ताकि सबको प्रॉपरली मिल पाए। फिर दूसरा जो होता है लेयर, सपोज ये अर्थ क्रस्ट है, एक सीड हमने यहाँ ग्रो किया और एक बहुत नीचे ग्रो कर दिया है, बहुत डीप, तो उसकी वजह से क्या होगा, अगर आप डेप्थ भी प्रॉपर मेंटेन नहीं करते हो, ठीक है, या तो एकदम ऊपर कर दिया तो ये वाला ग्रो नहीं हो पाएगा क्योंकि ये जमीन के ऊपर है, ये बहुत नीचे है तो ग्रो नहीं हो पाएगा क्योंकि उस तक पानी मिनरल्स वगैरह पहुंच नहीं पा रहा है, और एक जो है नॉर्मल अच्छे सही लेवल पे है, प्रॉपर लेवल पे, तो वो ग्रो हो जाएगा। सो डेप्थ का भी ध्यान रखना जरूरी है, समझो चीज को समझो। एक तो डिस्टेंस प्रॉपरली मेंटेन होनी चाहिए और एक डेप्थ। सो हम लोग देखते हैं, seeds should be sown at proper distance to avoid overcrowding, ठीक है, प्रॉपर डिस्टेंस होना चाहिए नहीं तो ओवरक्राउडिंग हो जाएगा। This allows plants to get sufficient sunlight, nutrients and water from the soil. अगर प्रॉपर डिस्टेंस है तो प्रॉपर सनलाइट मिलेगी हर एक प्लांट को, हर एक सीड्स को, न्यूट्रिएंट्स प्रॉपर मिलेंगे और वाटर भी प्रॉपर मिलेंगे फ्रॉम the soil. तो डिस्टेंस सही रखना जरूरी है। Then उसके बाद seed should be sown at proper depth, proper depth होना भी जरूरी है, क्लियर। सो अच्छी सही डेप्थ नहीं होगी तो भी प्रॉब्लम होगा, वो मैंने आपको समझाया हुआ है। तब tools used for sowing, sowing के लिए कुछ टूल्स यूज होते हैं, कौन कौन से टूल्स यूज होते हैं वो देखने जरूरी है। सो, पहले traditional time, there are two types of tools sowing seeds. Ancient method tool यानी पुराना जमाना जो ट्रेडिशनल टूल्स थे वो, एंड सीड ड्रिल जो अभी एडवांस टेक्नोलॉजी है सीड ड्रिल्स, दोनों के बारे में हम लोग देखते हैं किस तरह से हम लोग यूज करते हैं। तो सबसे पहले है दो एंशिएंट मेथड टूल।
जो कुछ इस तरह से दिखता है, एक फनल शेप का होता है, मैंने आपको पहले भी बताया था, एक फनल से शेप का होता है और जब ये जो फार्मर है उसको कैरी करके लेके जाता है और जहां जहां सीड डालना होता है वो वहां पे उसको प्रेस करता है तो सीड उसके अंदर डल जाते हैं, इस जमीन के अंदर चले जाते हैं। So the tool used traditionally for sowing seeds, traditionally यानी पुराने जमाने में, is shaped like funnel, ये फनल जैसा होता है। Clear? The seeds are filled into the funnel, funnel के अंदर seeds pass down through the two और three pipes having sharp ends. ये इस तरह से शार्प एंड्स होते हैं, ये तो यहाँ पे सिंगल है, देखो एक इधर एक इधर, इस तरह से अलग अलग पाइप्स कनेक्टेड होते हैं, शार्प एंड्स। तो जहां पे जहां पे सीड्स डालने होते हैं वहां पे वो उसके थ्रू, उन पाइप्स के थ्रू सीड्स डल जाते हैं। This ends pierce into the soil and place seeds there. ये जो शार्प एंड्स होते हैं वो सॉइल के अंदर घुसकर वहां पे सीड्स रख के आ जाते हैं। So this is how traditional method होता था पहले, ट्रेडिशनल मेथड जिसमें फार्मर्स को कैरी करना पड़ता था सब कुछ। Now it is seed drills. जो सीड ड्रिल्स जो है, जो मॉडर्न मेथड है, सो कुछ इस तरह से बड़े बड़े ट्रैक्टर्स के साथ कनेक्टेड होते हैं, इतनी सारी तो बड़ी बड़ी जमीन जगह है तो एक साथ फटाफट फटाफट सीड्स जहां गए बटन दबाए और चलो सीड्स गए, बटन दबाए और सीड्स गए। सो ये एक मेथड है जिसमें लेबरिंग भी कम हो गया, आपका टाइम भी बच गया। Clear? So this shows the seeds uniformly at equal distance and depth. ये जो मशीन है सीड्स को इक्वल डिस्टेंस भी रखती है और इक्वल डेप्थ पे भी ग्रो करते हैं, क्योंकि मॉडर्न मेथड है, एकदम परफेक्ट एक्यूरेट चलते हैं। It ensures that seeds gets covered by the soil after sowing, क्योंकि देखो सीड्स को सॉइल से कवर करना जरूरी है, नहीं तो सीड्स ऊपर होंगे तो भी बर्ड्स खा जाएंगे। This protects seeds from being eaten by the birds. So ये चीज भी रखना जरूरी है, कवर करना सॉइल। आपने सीड्स ग्रो सो कर दिए, मतलब जमीन में डाल तो दिए लेकिन उसको कवर नहीं किया, तो कोई ना कोई बर्ड्स उसको खा जाएगी। So that is also important thing. Sowing by using a seed drill saves time and labour. मैंने ऑलरेडी बताया कि आपका टाइम भी बच जाता है और मजदूरी जो पैसा एक्स्ट्रा देना पड़ता है, लेबर्स जो लगते हैं वो भी आपके बच जाते हैं। सो ये मॉडर्न मेथड है। क्लियर? देखो सबके फायदे हैं तो डिसएडवांटेजेस भी हैं। अब इन मॉडर्न मेथड की वजह से जो बड़े-बड़े फार्मर्स हैं वो लिख देते हैं लेबर्स, तो अनएम्प्लॉयमेंट क्रिएट होते हैं। सो वो चीज़ भी सोचने जैसी चीज़ें हैं, बट टाइम बचाता है, जल्दी काम हो जाता है। सो एक चीज़ में हेल्पफुल भी है। क्लियर? सो ये था हमारा आज के लेसन का, मीन्स आज के टॉपिक का यूनिट, जिसके अंदर हमने देखा कि किस तरह से लूजनिंग और टर्निंग किया जाता है सॉइल को, लेवलिंग किया जाता है और उसके बाद Sowing होता है डिफरेंट डिफरेंट टूल्स के हेल्प से। आपको समझ में आया होगा। देखो प्लीज एक रिक्वेस्ट है, आपको समझ में आए नहीं आए वो दोनों कमेंट करो। अगर आता है तो भी कमेंट करना, नहीं आता है तो भी कमेंट करो। ठीक है? सो नेक्स्ट पार्ट में, that is part 3 के अंदर हम लोग देखेंगे कि in part 3 we will discuss about agriculture practice. देखो दो हम पढ़ चुके हैं, दो बाकी, मतलब टोटल अब 5 और बाकी है, उसमें से दो और हम लोग देखेंगे, adding manure and fertilizers and irrigation. ये दो मेथड हम लोग पार्ट 3 के अंदर देखेंगे। सो पार्ट 3 जरूर वॉच कीजिएगा, देखिएगा, ताकि आपका चैप्टर के जो कंसेप्ट है वन बाय वन क्लियर होते जाए। और एक ही चीज मैं बार बार बोल रहा हूं कि अगर आपको समझ में आता है तो भी कमेंट करो कि यस इट इज अंडरस्टूड, नहीं आता है तो भी कमेंट करो, सजेशंस दो कि मैं किस तरह से और कुछ नया करूं कि आप लोग को समझ में आए, क्योंकि आप लोग के सजेशंस बहुत इंपॉर्टेंट है। समझ में आ रहा है? क्यों आपको समझ नहीं आ रहा है तो मेरा तो वेस्ट हो जाएगा। So please suggestion are also most welcome. आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करो कि सर इस तरह से ये चीज करो, और अगर समझ में आ रहा है देन टू राइट क्या understood sir. So thank you, thank you very much. Part 3 के लिए वेट कीजिए और पार्ट 3 जल्दी मैं आपको अपलोड करूंगा, तो आप उसको भी देख सकते हैं। So thank you, thank you very much.